विधानसभा के शीतकालीन सत्र में तेजस्वी यादव और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच जहां टकराव दिख रहा है, वहीं आज तेजस्वी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात उनके चैम्बर में करेंगे। तेजस्वी उनको याद दिलाएंगे कि आपने पिछले सत्र में कहा था और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने भी आप गए थे, लेकिन रिजल्ट कुछ नहीं निकला। अब उसी मुद्दे को लेकर तेजस्वी यादव एक बार फिर से नीतीश कुमार से आज मुलाकात करने का मन बना चुके हैं। तेजस्वी ने पहले ही कहा है कि जातीय जनगणना के मुद्दे पर नीतीश कुमार ने कहा था कि अगर केंद्र सरकार नहीं करवाएगी तो राज्य सरकार अपने खर्चे पे जातीय जनगणना कराई थी। नीतीश और तेजस्वी की जुगलबंदी को देखकर भाजपा के अंदर बेचैनी बढ़ गई थी। एक बार फिर से तेजस्वी और नीतीश की जुगलबंदी साथ दिखेगी, क्योंकि नीतीश कुमार पहले ही कह चुके हैं कि वो जातीय जनगणना के मुद्दे पर एक साथ हैं। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा है, नीति आयोग की हालिया रिपोर्ट में बिहार में सबसे अधिक इक्यावन पॉइंट नौ फीसदी आबादी गरीबी में है। जातीय जनगणना से यह ज्ञात होता है कि बिहार के इक्यावन पॉइंट नौ फीसदी गरीब लोग किन जातियों और वर्ग से हैं। तदुपरांत उन गरीबों के उत्थान और उन्नति हेतु सरकार द्वारा नीति योजना एवं कार्यक्रम निर्धारित किया जा सकेगा। तेजस्वी ने कहा कि पिछड़ा विरोधी केंद्र सरकार द्वारा जातीय जनगणना की मांग ठुकराए जाने के बावजूद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी द्वारा सर्वदलीय बैठक नहीं बुलाई गई, जबकि नीतीश कुमार ने कहा था कि सर्वदलीय बैठक बुलाकर इस मामले का हल किया जाएगा। अगर केंद्र सरकार ने ठुकरा दिया है तो अब तक नीतीश कुमार ने सर्वदलीय बैठक क्यों नहीं बुलाई? यही याद दिलाने के लिए तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से आज मिलेंगे। तेजस्वी नीतीश की यह मुलाकात बेहद खास होगी। आपको बता दें कि पिछले सत्र में जब तेजस्वी यादव नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे थे तो नीतीश ने काफी गर्मजोशी से तेजस्वी यादव का स्वागत किया था। हालांकि तेजस्वी और नीतीश के मुलाकात के बाद बिहार भाजपा के नेताओं की चुप्पी सध गई थी। कोई इस मुलाकात पर बोल नहीं रहा था और ना ही कोई केंद्र सरकार से यह अपील कर रहा था कि जातीय जनगणना पर फैसला हो। तेजस्वी यादव का कहना है कि हमारी मांग के अनुसार अब बिहार सरकार अपने खर्च से जातीय जनगणना कराए, इसी सत्र में इसकी घोषणा भी की जाए। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलेंगे, यानी तेजस्वी ने कल ही इस बात के संकेत दे दिए थे कि वो अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलकर उन्हें याद दिलाएंगे। पहले तेजस्वी यादव ने कहा था कि पत्र लिखकर मुख्यमंत्री को याद दिलाएंगे, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कह चुके हैं कि अगर सोशल मीडिया पर लिखिएगा तो मैं उसे नहीं पढ़ूंगा। फिर क्या, तेजस्वी को लगता है कि सत्र खत्म होने में महज एक दिन बाकी है, शीतकालीन सत्र बेहद छोटा होता है, लिहाजा तेजस्वी इस बेचैनी में है कि इसी सत्र में जो जातिगत आरक्षण का मुद्दा है वो सदन में पास कर लिया जाए, सरकार सहमति बना दे कि उसे बिहार सरकार अपने खर्चे पे करेगी। फिलहाल होते नहीं दिख रहा है, क्योंकि जातीय जनगणना के मुद्दे पर लालू प्रसाद यादव से लेकर नीतीश कुमार तक सब एक स्वर में तेजस्वी यादव के उस मुहिम पर साथ जुट गए थे, जिसमें तेजस्वी यादव ने कहा था कि बिहार के अंदर जो जातिगत आंकड़े अगर सामने आएंगे तो उनके विकास के लिए उसी अनुसार सरकार काम कर पाएगी। जिस जाति के ज्यादा लोग गरीब होंगे उनके लिए सरकार उसी अनुरूप अपने फंड का इस्तेमाल करेगी, उनके विकास के लिए काम करेगी। अगर ऐसा होता है तो बिहार के पिछड़ा समाज जो है या स्वर्ण जाति में भी जो लोग हैं, जो पिछड़े हुए लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, हर गरीब तबका, तेजस्वी यादव ने तो नीति आयोग की उस रिपोर्ट का हवाला भी दिया है जिसमें बताया गया है कि इक्यावन पॉइंट नौ जो फीसदी गरीब हैं वो बिहार में लोग हैं। उन सभी लोगों के विकास की बात तभी हो पाएगी जब उनका एग्जैक्ट डाटा तैयार हो पाएगा। जब डेटा तैयार हो जाएगा तो उसी के अनुसार उनके विकास पर रणनीति बनेगी। लिहाजा तेजस्वी यादव जी बिहार के मुख्यमंत्री से मुलाकात करेंगे, उनको याद दिलाएंगे कि आपने कहा था, नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद भी आपने कहा था कि अगर केंद्र सरकार फैसला नहीं लेती है तो किसी अन्य राज्य में, क्योंकि तेजस्वी ने कहा कि दूसरे राज्यों में राज्य सरकार खुद अपने खर्चे से जातीय जनगणना कराई है। नीतीश कुमार ने कहा था कि मैं वहां की रिपोर्ट मंगाकर देखूंगा कि किस आधार पर जातीय जनगणना कराई जा सकती है राज्यों में। तमाम चीजों को लेके तेजस्वी और नीतीश की मुलाकात, नीतीश ने पहले ही भरोसा दिलाया था कि वो इस मुद्दे पर साथ है। देखना है तेजस्वी यादव जब नीतीश को याद दिलाते हैं तो फिर नीतीश क्या फैसला लेते हैं।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान बंगाली।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
गुरु खान बंगाली। घर बैठे पाएं समाधान। अभी कॉल करें eight double four eight two double seven nine zero three.